दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड में ही वैकेंसी के बारे में। दोस्तों इस फॉर्म को जो है फ्रेशर्स कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप करेंगे सारा डिटेल जो है आपको हम यहाँ पे बताएंगे। इसके साथ साथ दोस्तों एग्जामिनेशन पैटर्न, सिलेक्शन प्रोसीजर ये भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों फॉर्म को कैसे फिलअप करना है सब उसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो आपको बताने जा रहे हैं ये सुन लीजिए। इसके बाद जो है एग्जामिनेशन पैटर्न इसका बताएंगे। चलिए दोस्तों, तो यहाँ पे देखिए दो तरह की वैकेंसी आई है। यहाँ पे जो है इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए और टेक्नीशियन सी के लिए जो है वैकेंसी आ रखी है। तो फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले मान लीजिए आप जो है इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए देख लीजिए कौन कौन से कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखते हो तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो है आपका डिप्लोमा के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन से, मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पे शो कर रही है। सैलरी दोस्तों यहाँ पे चौबीस हज़ार पाँच सौ से लेकर नब्बे हज़ार तक है। यहाँ पे six point seven seven lakh का जो है सीटीसी दिया जा रहा है। और टेक्नीशियन पोस्ट की बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे टेक्नीशियन वाली जो पोस्ट है फाइव पॉइंट नाइन फोर लाख का जो है सीटीसी यहाँ पे रखा गया है। नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको सामने यहाँ पे स्क्रीन में शो कर रही है। Electronics mechanics, fitter, electrician, miller, electroplater के लिए यहाँ पे वैकेंसी आ रखी है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे ये बता देता हूँ, यहाँ पे जो है फ्रेशर्स के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दिया। फॉर्म को फिलअप करने के लिए दो सौ पचास रुपए का एप्लीकेशन फी लग रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे जो है जो इसका जॉब लोकेशन होगा वो आपका बैंगलोर में होने वाला है। इनिशियली जो है आपको यहाँ पे ट्रेनिंग रखी जाएगी। ट्रेनिंग के दौरान दस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा। जैसे आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है तो आपको जो मैंने अभी ग्रेड पे दिखाया वो ग्रेड पे जो है सैलरी दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए एलिजिबिलिटी के लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं एज लिमिट जो है अट्ठाईस साल रखी गई है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए दोनों पोस्ट के लिए, जनरल कैंडिडेट के लिए। बाकी जो रिलैक्सेशन होता है वो अकॉर्डिंग टू आपकी कैटेगरी यहाँ पे दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर बात किया जाए तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कि ये जो यहाँ पे परसेंटेज है उसमें जो है आपका सिक्सटी परसेंटेज जो है मांगा हुआ है जनरल ई डब्ल्यू एस और ओबीसी के लिए, दोनों पोस्ट के लिए। और यहाँ पे दोस्तों आपका जो है कर्नाटक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज वाले ही कैंडिडेट जो है फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए फॉर्म को कैसे फिलअप करना है, फॉर्म को फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना है। Click here to apply engineering assistant के लिए यहाँ से क्लिक करना है। Click here to apply technician C के लिए यहाँ से क्लिक करना है। तो मान लीजिए दोस्तों आप जो है इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए क्लिक कर रहे हैं या फिर अप्लाई कर रहे हैं तो इसको आप क्लिक कर लीजिए। क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे इस प्रकार ऑप्शन है, इसको ओके कर देंगे। ओके करते ही दोस्तों आपको सामने यहाँ पे देखेंगे इस प्रकार आपका प्लेटफॉर्म खुल के जाएगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे जो है देख लीजिए इस फॉर्म को फिलअप करने की जो लास्ट डेट रखी गई है बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस रखी गई है। तो बीस अप्रैल दो हज़ार बाईस से पहले जो है आप फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर लीजिए। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको फ्रेश कैंडिडेट पे क्लिक करना पड़ेगा। दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे आपसे नाम पूछेगा, तो जो भी आपका नाम है आप यहाँ पे अपना नाम मेंशन कर दीजिए। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मेंशन कर दीजिए। यहाँ से जो अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ और यहाँ पे जो है ईयर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है री इंटर करना है आपको डेट ऑफ बर्थ, तो आप जो है री इंटर कर लीजिए अपना डेट ऑफ बर्थ। ये सब करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है हम देखेंगे थोड़ा सा हम इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं, डेट ऑफ बर्थ वगैरह फिलअप कर लेते हैं। अब यहाँ पे कौन सी पोस्ट अप्लाई कर रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए इंजीनियरिंग असिस्टेंट का आ चुका है। डिसिप्लिन, कौन सी डिसिप्लिन से अप्लाई कर रहे हैं, मान लीजिए आप मैकेनिकल से अप्लाई कर रहे हैं तो मैकेनिकल डाल दीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपको मेल आईडी डालना है, तो मेल आईडी में दोस्तों ध्यान रखिएगा कुछ इस प्रकार जो आपको मेल आईडी यहाँ पे डालना है। यहाँ से जो आपको अपना डोमेन सेलेक्ट करना है और ये जो at the rate Gmail dot com यहाँ पे लिखा हुआ है इसको आपको मिटा देना है दोस्तों, इसको जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपको मेल आईडी फिर से अपना लिखना है, जो भी आपकी मेल आईडी है। यहाँ पे जो आपको मिनिमम चार कैरेक्टर का पासवर्ड जो है बनाना है, तो जो भी आपको पासवर्ड बनाना है आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। इसका यहाँ पे येस कर दीजिए, यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन, इसको सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपका सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुका है। आपके मेल आईडी पे जो है एक्नॉलेजमेंट भेज दिया गया है, तो आप अपना एक बार मेल आईडी भी चेक कर लेंगे। अब यहाँ पे प्रोसीड करने के लिए आपको अपना मेल आईडी यहाँ पे डालना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको पोस्ट अप्लाइड फॉर क्लिक कर देना है और यहाँ पे जो आपने पासवर्ड बनाया हुआ है वो पासवर्ड जो यहाँ पे डालना है। इसके बाद यहाँ पे सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का प्लेटफॉर्म आएगा। यहाँ से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और यहाँ से देखिए अभी टू बी कंप्लीट शो कर रहा है, रेड कलर शो कर रहा है। जैसे आपका ये फॉर्म फिलअप हो जाएगा, ये सारे सब जो है ग्रीन हो जाएंगे। तो फिलअप करने के लिए सबसे पहले फिल एप्लीकेशन को आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए पर्सनल डिटेल जो आपको फिलअप करना है। इसके बाद पर्सनल डिटेल में देखिए सबसे पहले ही पूछ रहा है registration Karnataka employment exchange is mandatory, तो ये आपके पास होना चाहिए तभी जो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर नहीं है तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आपको जो है यहाँ पे कर्नाटक का जो है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज होता है वो होना ज़रूरी है, नहीं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए जैसे आप उसको ओके कर देंगे तो यहाँ पे जो है मिस्टर मिसेस जो भी है सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं आपको जो है यहाँ पे अपने फादर का नाम जो है लिखना है, जो भी आपके फादर का नाम हो अपना यहाँ पे फादर का नाम टाइप कर दीजिए। आपको जो है अपना एड्रेस यहाँ पे बताना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना सिटी डाल देना है कि कौन से सिटी से आप बिलोंग करते हैं। ये सब डालने के बाद यहाँ से आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना पिन कोड डाल दीजिए। इसके बाद दोस्तों अगर आपका डोमेन एड्रेस मतलब जो प्रेजेंट एड्रेस है और परमानेंट एड्रेस सेम है, इसको टिक कर लीजिए। ये होने के बाद दोस्तों यहाँ से आप अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपका रिलीजन हो। इसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। यहाँ पे दोस्तों आपको नियरेस्ट रेलवे स्टेशन बताना है। यहाँ पे आपको अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद यहाँ से जो आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है, कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, मैरिटल स्टेटस मैरिड है कि अनमैरिड है। यहाँ पे कर्नाटक एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में येस करना पड़ेगा तभी जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर नो करते हैं दोस्तों आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे जब आप जाते हो, जैसे येस करते हो तो यहाँ पे जो है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर जो होता है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो आपका जो बना होगा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर, आपका नंबर जो है होगा तो आप नंबर डाल दीजिएगा। इसका दोस्तों कब तक वैलिड है आप जो है यहाँ पे इसको बता सकते हैं कि ये जो है कब तक वैलिड है। ये सब होने के बाद दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए जैसे कि हमने जो है ये डाल दिया है, तो यहाँ पे चलिए हम इसको क्लिक कर लेते हैं।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आर you regular employee, तो यहाँ पे आप नो करना है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप पहले से जॉब कर रहे हैं तो उसके लिए येस करना है। यहाँ पे जो है आपको नो करना है। अगर आप हैंडीकैप्ड हैं तो येस में जवाब दे सकते हैं, एक्स सर्विस में तो येस में जो जवाब दे सकते हैं, अगर नहीं है तो नो को सेलेक्ट करके सेव पर्सनल डिटेल पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे इस प्रकार ऑप्शन आएगा, इसको बैक कर देंगे। बैक करने के बाद दोस्तों अब जो है आपको क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना है। तो क्वालिफिकेशन ऐड करने के लिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप अपना टेंथ का यहाँ पे ऐड कर सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे ऐड क्वालिफिकेशन पे जाइए। अब टेंथ आपने कौन सी डिग्री किया हुआ है आपको जो है यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे जो है सब्जेक्ट तो आप साइंस लिख सकते हैं। इसी प्रकार यहाँ से आप अपना ड्यूरेशन मतलब कितने साल तक आपने ये कोर्स किया हुआ है उसके बारे में बता सकते हैं, कब पास आउट हुए हैं ये बता सकते हैं। यहाँ से जो अपना ईयर जो है सेलेक्ट कर लेना है। तो ये सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो है कौन से बोर्ड से पढ़े हुए हैं वो लिखना है। यहाँ पे आपका मार्किंग स्कीम क्या है, तो यहाँ पे देख सकते हैं मार्किंग स्कीम में दो ऑप्शन आएंगे, मार्क्स है कि जीडीपीए है, जो भी हो आप अपना अकॉर्डिंग जो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फुल मार्क्स कितने हैं वो सेलेक्ट कर लेंगे, परसेंटेज ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है आपको delivery mode full time select करना है। इसका सेव क्वालिफिकेशन पे क्लिक करना है। तो आपका जो क्वालिफिकेशन दोस्तों यहाँ पे देखेंगे सेव हो चुका है। इसी प्रकार इसके बाद अगर आपने ट्वेल्थ कर रखा है ट्वेल्थ डालें, अगर डिप्लोमा कर रखा है डिप्लोमा डाल दीजिए। जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है दोस्तों आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है आपने मेंशन करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद कितने साल का ये कोर्स है तो आपको जो है ये कोर्स को सेलेक्ट करना है, कितने महीने तक है। इस प्रकार जिस प्रकार अभी आपने टेंथ का फिलअप किया है सेम जो यहाँ पे फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं आपको ईयर पासिंग ईयर डाल देना है, कौन से बोर्ड से पढ़ा हुआ है इसको डाल देना है। यहाँ पे ग्रेडिंग सिस्टम है कि मार्क्स सिस्टम है, कितने मार्क्स आपने ऑब्टेन किए और कितना फुल मार्क्स था यहाँ पे आपको ये सेलेक्ट कर लेना है। इसका परसेंटेज ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे भी आपको फुल टाइम सेलेक्ट करना है, इसका सेव क्वालिफिकेशन कर देना है। तो आपका जो क्वालिफिकेशन है वो सेव हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है validate and proceed for next step पे जाएंगे। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप जो है proceed for upload photograph and picture पे जाइए। तो यहाँ पे जो आपको अपनी फ़ोटो जो अपलोड करनी पड़ेगी। फ़ोटो को अपलोड करने के लिए जो है आप जेपीजी फॉर्मेट और 50 के भी कम साइज से जो है फ़ोटो होनी चाहिए। तो चूज़ फाइल पे सेलेक्ट करेंगे, जहाँ पे आपके सिस्टम में फ़ोटोज़ होंगी वो यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको जो है फ़ोटो जो है सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जो है अपलोड का ऑप्शन है इसको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आप जैसे करेंगे तो आपकी फ़ोटो यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ से आप सिग्नेचर अभी अपना जो भी है आपका सिग्नेचर जहाँ पे भी रखा हुआ है आप सिग्नेचर जो है अपलोड कर देंगे यहाँ से, तो आपका सिग्नेचर भी यहाँ पे आ जाएगा। इसका यहाँ पे नेक्स्ट का बटन है, इसको आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट मांग रहे हैं, जैसे आपका टेंथ का डॉक्यूमेंट मांग रहा है, यहाँ पे upload photo ID card, Aadhaar card या पैन कार्ड कुछ भी वो अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो है दोस्तों आपको ऑल सेमेस्टर की मार्कशीट जो है अपलोड करनी है डिप्लोमा की। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है फाइनल ईयर की सर्टिफिकेट जो होता है वो अपलोड करना है। इसके बाद अगर आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जो कर्नाटक का है वो यहाँ पे अपलोड करना है। तो इसका फॉर्मेट जो है दिया गया है, ये पीडीएफ फॉर्मेट होना चाहिए, किस फॉर्मेट होना चाहिए।
तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो आपको यहाँ पे अपलोड करने हैं, इसका save and save and proceed to submit application पे क्लिक करना है। तो आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी के रिगार्डिंग बात करेगा तो एप्लीकेशन फ़ी जो है आप ऑनलाइन डेबिट कार्ड यूपीआई के थ्रू जो है पेमेंट कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों, आप जो है इस प्रकार यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब बताते हैं कि यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो देखिए, देखो यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है उसमें जो है आपका रिटन टेस्ट होगा 150 मार्क्स का होगा, जिसमें दो पेपर रहेंगे, पार्ट ए पार्ट बी, यानी कि part one part two. General aptitude जो है पार्ट ए में पूछा जाएगा 50 मार्क्स का, 100 मार्क्स का जो है टेक्निकल एप्टीट्यूड रहेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो जनरल एप्टीट्यूड रहेगा उसमें general mental ability, logical reasoning, comprehension ability, ये सारी चीज़ जो है यहाँ पे पूछी जाएगी। और इसका बात किया जाए दोस्तों, यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स भी दिया गया है कि ये जो है क्वालिफाइंग मार्क्स जो है यहाँ पे दिया गया है हर एक स्टेप के लिए। तो यहाँ पे जो है आप इस प्रकार जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हो और इसका पूरा वो हो गया। अब यहाँ पे फ़ी पेमेंट करने के लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको ऑनलाइन ये देखिए, जब इंस्ट्रक्शन आप इसका एडवर्टीजमेंट पढ़ेंगे तो यहाँ पे click here to payment link, इस लिंक पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। इस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेमेंट का मोड जो है, यानी कि पेमेंट का जो ऑप्शन है खुल जाएगा। तो आप जो यहाँ पे लॉगिन करके, यहाँ पे लॉगिन करके आप जो है पेमेंट यहाँ से कर सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है दोस्तों तो आप जो है कंसल्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से जो है आप अपना कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक कर देंगे, आप अपना यूज़र नेम जो भी पासवर्ड है एसबीआई का उसके थ्रू जो है यहाँ पे डाल सकते हैं। और ये कैप्चा कोड है, ये करके आप लॉगिन कर देंगे तो आपका जो अकाउंट है वो खुल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पूरा इंस्ट्रक्शन दिया गया है, अगर आप इसको पढ़ोगे नोटिफिकेशन को, मैं एक बार नोटिफिकेशन पढ़ के आपको दिखा देता हूँ। अगर आप नोटिफिकेशन पूरा देखोगे तो उसमें पूरा स्टेप बाय स्टेप दिया गया है कि कैसे जो आपको फ़ी पेमेंट यहाँ पे करनी है। तो देखते हैं, एक बार थोड़ा सा दिखा देता हूँ आपको कि फ़ी पेमेंट करने के लिए आपको फिर से क्या-क्या करना ज़रूरी है। तो देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे देखिए, थोड़ा मैं इसको जूम कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस, इस ऑनलाइन लिंक को क्लिक करना है। इसके बाद जो है एक्सेप्ट टर्म एंड कंडीशन, यहाँ पे state select for the corporate institution all India select करना है, फिर पीएसयू सेलेक्ट करना है, फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक सेलेक्ट करना है। इसका सेलेक्ट पेमेंट कैटेगरी में जो है recruitment for the non executive of Bangalore C X B L को सिलेक्ट करना है। इसका पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको जो है पेमेंट कर लेना है। तो वहाँ से दोस्तों आपका जो है S B I collect reference number generate हो जाएगा। तो इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। 20 अप्रैल 2022 जो इसकी लास्ट डेट है। अगर आप इंटरेस्टेड हो और यहाँ पे सारी कंडीशन को फुलफिल करते हो तो आप जो है जरूर अप्लाई करें। मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ। आज के बस इतना ही। Thanks for watching and listening.